धर्म क्या है और धर्म की परिभाषा क्या है या क्या होनी चाहिए, मेरे ख्याल से आज तक कोई इंसान नहीं जानता। आज एक बच्चे का जन्म यदि हिंदू परिवार में होता है तो उसको हिंदू धर्म से जोड़ दिया जाता है। आज एक बच्चे का जन्म यदि मुस्लिम परिवार में होता है तो उसको मुस्लिम धर्म से जोड़ दिया जाता है। वहीं सिख, ईसाई, इन धर्मों में पैदा हुआ बच्चा हमेशा सिख, ईसाई ही कहलाता है। परमात्मा जब आपको इस धरती पर भेजता है, जब इस संसार में भेजता है, मेरे ख्याल से ये नहीं देखता कि जा तेरा धर्म वो है तो उस धर्म में जा, उस धर्म में जा। हमारे अगर जहाँ तक मेरा पर्सनल तौर पर मानना है, धर्म मेरे ख्याल से एक इंसानियत का होना चाहिए और इंसानियत के बल के ऊपर ही जो काम हो वो किया जाना चाहिए। अब हम यहाँ ये भी देखते हैं कि इस धर्म के लोगों ने ये काम किए हैं, इस धर्म के लोगों ने ये काम किए हैं, इस धर्म के लोगों का जीने का तरीका ये होगा और इस धर्म के जीने का तरीका ये होगा। वहीं पिछले दिनों एक मुद्दा उठा था, आपको भी याद होगा, हिजाब का। लोगों ने कहा था कि हाँ हम वर्दी के साथ खड़े हैं, हाँ हम यूनिफॉर्म के साथ खड़े हैं। मेरा भी ये मानना है कि हाँ हम यूनिफॉर्म के साथ खड़े हैं, लेकिन यदि एक लड़की ये चाहती है कि मैं कहीं भी जाती हूँ तो मेरा पहनावा ये होगा और मैं वहाँ जाऊँगी तो मुझे अपने धर्म को इंडिकेट करना है, तो वो उसकी पर्सनल चॉइस हो सकती है। उसके ऊपर बातें बनाने की, उस बात को तूल पकड़ाने की मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं होती। अब वहीं एक मुद्दा और उछला है, जहां मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, एक बच्चे को मार दिया गया है। मामला दोनों हिजाब और वो मामला दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, आपस में कनेक्टिविटी दोनों मामलों की है। लेकिन मेरा मानना सिर्फ इतना सा है कि धर्म आपको ये नहीं सिखाता कि जा फलां की मौत कर, उसकी हत्या कर। धर्म आपको ये नहीं साथ सिखाता जा उसके साथ अन्याय कर। जहां हमारी गीता में ये लिखा है कि कर्म करो और फल की इच्छा मत करो, वहीं कुरान में भी कुछ ऐसे ही बातें लिखी गई है कि किसी भी जीव की हत्या करना पाप है। वहीं दूसरे धर्मों के जो ग्रंथ है, गुरु ग्रंथ भी ये कहता है कि हाँ अच्छे कर्म करो और आगे बढ़ो। कहीं भी ये नहीं लिखा है कि इस धर्म में किसी की हत्या करके, इस धर्म में किसी के साथ अन्याय करके आगे बढ़ा जा सकता है। कोई भी ग्रंथ हमें ये नहीं सिखाता कि गलत रास्ता अपना करके हमें अपने जीवन के मूल्यों को गलत करना चाहिए, गलत रास्ता अपना करके हमें गलत दिशा में बढ़ना चाहिए। धर्म हमें हमेशा यही सिखाता है पाक रहिए। धर्म हमें हमेशा यही सिखाता है अच्छा कीजिए, और धर्म हमें हमेशा यही सिखाता है कि बुरे के साथ मत चलिए। कहा भी जाता है कि एक इंसान यदि बुरा है तो उसके साथ ना बुरा बनिए ना अच्छा बनिए। यदि बुरा बनोगे तो उसमें और आप में फ़र्क क्या रह जाएगा? यदि अच्छा बनोगे तो आप एक अन्याय कर रहे हैं खुद के साथ, आप अन्याय कर रहे हैं अपने उस, अपने उन मूल्यों के साथ कि वो गलत है और आप फिर भी उसके साथ अच्छा बन रहे हो, यानी कि उसका थप्पा कहीं ना कहीं आपके ऊपर लगेगा। इसलिए ऐसे इंसानों से दूर रहना ही भला होता है। और हमेशा कहा जाता है कि धर्म कभी भी गलत रास्ते नहीं पकड़ाते, गलत रास्ता हम स्वयं पकड़ते हैं। और मैं तो हमेशा कहती हूँ कि व्यक्ति कभी गलत नहीं होता, उसकी विचारधारा गलत होती है। व्यक्ति को मारने की कोशिश मत कीजिए, उस विचारधारा को मारने की कोशिश कीजिए जो गलत।